नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पर environment, BA, Bsc, Bcom सभी के लिए आपका जो एग्जाम होने वाला है, तो भी वहां पर ये क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। 95% क्वेश्चनों की गारंटी है कि 100 में से 95 क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने को मिलने वाले हैं। तो आज जो देखने वाले वो एनवायरमेंट का हो जाएगा पार्ट नंबर 8। पार्ट 7 आपको प्रोवाइड कर रखे हैं, प्लेलिस्ट में जाइएगा वहां देख सकते हो, या आप प्लेलिस्ट अगर वहां पर नहीं मिलती आपको तो आपको कहाँ जाना है, प्लेलिस्ट बस से है बनी हुई, ठीक है। अगर बात बाई चांस नीचे पहुंच जाती है बहुत, तो आपको कहां जाना पड़ेगा, तो हमारी साइट पर जाना पड़ेगा W W W paper hacker dot in. तो आपको वहां पर एक बटन मिल जाएगा एनवायरमेंट का, वहां जाके आपको पीडीएफ प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, ठीक है, और वहां पर आपको नोट्स भी मिल जाएगा, वीडियो भी देख सकते हो, प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है, और वहां पर सारी की सारी वीडियो आपको प्रोवाइड हो जाएंगी आराम से, वहां देख सकते हो, या फिर चैनल की प्लेलिस्ट में भी जाके आप देख सकते हो, ठीक है। नोट्स डाउनलोड करना है तो हमारी साइट पे जाइएगा W W W paper hacker dot in पर। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो आज रहने वाला है यूनिट नंबर सेकंड का, वो हो जाता है शिमला और अमृतसर एक ही अक्षांश पर हैं, लेकिन शिमला अधिक ठंडा है, क्योंकि शिमला अधिक ठंडा क्यों है अमृतसर से, ये आपको बताना है, ठीक है। तो बात करते हैं जो शिमला है, पहले ऑप्शन देखते हैं उसके बाद पढ़ते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन देखते हैं, शिमला अधिक उत्तर में है, शिमला क्या ये हमारा उत्तर है ना, क्या अधिक उत्तर में है, या शिमला समुद्र तल से अधिक ऊंचाई पर है, शिमला अक्ष से अधिक दूर है, उनके देशांतर में अंतर है। तो यहां पर बताना है कौन सा राइट होगा। देखो बात करते हैं, जब हम समुद्र तल की जो हमारी समुद्र का तल होता है उससे जितनी ही ऊपर की ओर जाएंगे, जितनी ऊपर की ओर जाएंगे उतने ही तापमान में क्या होता रहेगा, ठंडापन आता रहेगा, मतलब उतना ही ठंडा होता रहेगा तापमान। तो याद रखा है शिमला समुद्र तल से अधिक ऊंचाई पर है, इसलिए जो शिमला है वो अमृतसर से अधिक ठंडा हो जाता है, ठीक है। तो right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, मृदा अपरदन को कैसे रोका जा सकता है। मृदा अपरदन मतलब कह सकते हैं, मृदा अपरदन कह सकते हैं क्षरण, या फिर मृदा का क्षरण भी कहा जा सकता है यहां पर, ठीक है। तो अपरदन का मतलब क्या होता है, अपरदन का मतलब होता है उपजाऊ मृदा वहां से उड़कर कहीं दूसरी जगह चले जाना, है ना, या फिर नदियों के द्वारा चला जाना, या वायु के द्वारा भी क्षरण होता है, है ना, अपरदन होता है। तो यहां रखा है मृदा अपरदन जो है वो किसके द्वारा रोका जा सकता है, पहला वन उन्मूलन, वन लगाकर, या वनस्पति का निराकरण करके, या फिर निराई गुराई करके। तो यहां पर बताना है कौन सा राइट रहने वाला है अपना। देखो भाई बात करते हैं मृदा अपरदन को हम सिर्फ वन लगाकर रोक सकते हैं, क्या वन लगाकर, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। बाकी हैं मगर ये इतने सक्सेसफुल नहीं होंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है ग्रीन फ्यूल, जो ग्रीन फ्यूल है किसे कहा जाता है, ग्रीन फ्यूल। तो पहला रखा है अपना पेट्रोल, कोयला, सीएनजी या फिर डीजल। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा ये आपको यहां पर बताना है, ठीक है। ग्रीन फ्यूल तो कैसे कहते हैं, पेट्रोल को नहीं कहेंगे, ना ही कोयले को, ना ही डीजल को, कैसे कहेंगे, सीएनजी को कहेंगे। किसके लिए भाई, सीएनजी को कहेंगे। सीएनजी की फुल फॉर्म आपसे पूछ सकता है अगर यहां पर आई है तब, ठीक है। तो।
क्या होती है इसकी फुल फार्म? सीएनजी है ना, सीएनजी क्या होती है? सीएनजी, हाँ, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। क्या हो जाएगी? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस हो जाएगी सीएनजी। और जो एलपीजी होती है, एलपीजी, ठीक है, एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस, कौन सी? Liquid petroleum gas. CNG किसे कहेंगे? Compressed natural gas. इसकी फुल फॉर्म भी आपको देखने को मिल सकती है, तो इसलिए फुल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए, ठीक है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस और लिक्विड पेट्रोलियम गैस। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सोलर सेल बने होते हैं। जो सोलर सेल होते हैं वो किसके बने होते हैं? कैल्शियम के, आयरन के, सिलिकॉन के या फिर अपना बॉक्साइट के। राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो सोलर सेल होते हैं वो बने होते हैं अपने सिलिकॉन के। याद कैसे रखेंगे? सोलर सेल में सा देखने को मिलेगा, सिलिकॉन में सबसे पहले सा देखने को मिलने वाला है। तो यहां पर सिली, सा और ला, देखो दोनों के दोनों यहां देखने को मिलेंगे और यहां पर भी सा और ला देखने को मिलेगा। याद हो जाएगा कि सोलर सेल बने होते हैं सिलिकॉन के, ठीक है। Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां देखा है सागरीय बायोम में प्राथमिक उत्पादक होते हैं। जो सागरीय बायोम होता है उसमें प्राथमिक जो उत्पादक होते हैं वो कौन से होते हैं? ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो बात करते हैं नेक्टन, जुप्लेक्टन या फिर फाइटोप्लैंक्टन या फिर हो जाएगा बेंथस। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? बिल्कुल, तो इस क्वेश्चन को हमने पहले भी देख रखा है कि सागरीय बायोम में प्राथमिक जो उत्पाद होते हैं वो होते हैं नेक्टन। कौन से होते हैं भाई? नेक्टन होते हैं। याद से करना ही करना पड़ेगा आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सागरीय, सागरीय होगा यहाँ पर, ठीक है। सागरीय जल के लवण में सबसे बड़ा घटक कौन सा है? ये भी क्वेश्चन रिपीटेड हो जाता है अपना, ठीक है। तो सागरीय जल में लवण में सबसे बड़ा घटक कौन सा है? तो वह आपको बताना है, magnesium chloride, sodium chloride, magnesium sulphate या फिर कैल्शियम सल्फेट। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो बात करते हैं सागरीय जल में लवण का सबसे बड़ा घटक कौन सा हो जाएगा? तो वो अपना हो जाएगा सोडियम क्लोराइड। कौन सा हो जाएगा भाई? सोडियम क्लोराइड हो जाएगा, जिसे हम नमक कहते हैं साधारण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट रखा है निम्न में से कौन सा कार्बन चक्र के योगदान देता है? जो कार्बन चक्र होता है उसमें कौन योगदान देता है, ये आपको यहां पर बताना है। प्रकाश संश्लेषण, श्वसन, जीवाश्म ईंधन का दहन या फिर ये सभी। राइट आंसर हमारा क्या होगा? देखो बात करते हैं इनमें से कौन सा कार्बन चक्र में योगदान देता है, तो वह देता है प्रकाश संश्लेषण। कौन देगा भाई? प्रकाश संश्लेषण देगा, क्योंकि आपको पता है कौन लेता है, ऑक्सीजन ऊपर से लेता है, प्लस क्या लेता है, जल लेता है भूमि से, और अपने किसमें, सूर्य की प्रकाश में और पर्णहरिम की सहायता से किसमें, ग्लूकोज में, मतलब कार्बन में बदल देता है। तो कार्बन चक्र में योगदान कौन देता है? प्रकाश संश्लेषण देता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पारिस्थितिकी शब्द की उत्पत्ति किया था, किसने उत्पादित किया था, ये आपको बताना है पारिस्थितिकी शब्द। तो ये भी क्वेश्चन हमारा रिपीटेड हो जाता है इसमें, ठीक, कोई बात नहीं, कुछ क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं तो हमें पढ़ना है, क्योंकि हमें ज्यादा पढ़ेंगे तो और भी जल्दी याद हो जाएंगे, ठीक है। तो पारिस्थितिकी शब्द की जो उत्पादित किया था वो किसने किया था, ये आपको यहां पर बताना है। किसने, रेक्टर ने, टेंसले ने, टाइलर ने, या फिर हो जाता है ओडम ने। तो पारिस्थितिकी शब्द की यहां पर बात हो रही है, तो शब्द का जो उत्पादित किया था वो किया था ओडम ने। Right answer option number D हो जाएगा यहां पर। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सहारा मरुस्थल पाया जाता है। जो सहारा मरुस्थल है वो कहां पाया जाता है? यूरोप में, एशिया में, अफ्रीका में या फिर ऑस्ट्रेलिया में। तो जो अपना सहारा मरुस्थल है वो कहां पाया जाता है? ये पाया जाता है अपने अफ्रीका में। Right answer option number C हो जाएगा, ठीक है। याद करने की ट्रिक भी आपको मैं देने वाला हूं। तो बात करते हैं सहारा। अगर कोई सहारा आपको देता है कैसे, बिल्कुल फ्री में, तो आप क्या करोगे, बिल्कुल उसे ले लोगे। तो सहारा कैसे मिल रहा है? बिल्कुल फ्री, फ्री यहां देखने को मिलेगा। सहारा कैसा, बिल्कुल फ्री, ठीक है, ऑफकोर्स। तो यहां पर right answer option number C हो जाएगा, अफ्रीका सहारा में हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक वन प्रतिशत है? सर्वाधिक वन प्रतिशत की बात कर रहा है राज्य में, अगर परसेंटेज के हिसाब से पूछता तो अलग होता, मगर यहां पर ओनली पूछ रखा है किस राज्य में सर्वाधिक वन प्रतिशत है। तो सर्वाधिक की बात करते हैं तो वो हो जाएंगे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब या फिर गुजरात। देखो बात करते हैं सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं तो वह हो जाते हैं मध्य प्रदेश में। अगर यही बात करता है घनत्व के अनुसार तो वो अपने हो जाते हैं अरुणाचल प्रदेश में। कहां पर? अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तो दोनों की दोनों आपको याद रखना है। सर्वाधिक वन के वन कहां पर है? ये है अपने मध्य प्रदेश में। अगर क्षेत्रफल के हिसाब से बात करता, प्रत्येक वर्ग किलोमीटर कुछ भी करता तो हमारा होता अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो रखा है कवक और जीवाणु किस वर्ग में आते हैं? कवक और जो जीवाणु होते हैं वो किस वर्ग में आते हैं? अपघटक, द्वितीय उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता या फिर टॉप उपभोक्ता। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? कवक और जीवाणु जो होते हैं वो किसमें आते हैं? ये आते हैं अपघटक में। किसमें? अपघटक के अंतर्गत आते हैं। तो right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सबसे ज्यादा वन क्षेत्र हैं। सबसे ज्यादा वन क्षेत्र कहां पर है ये आपको बताना है। अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या फिर मध्य प्रदेश। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? मैंने आपको फिर बताया, अगर वन क्षेत्र की बात करता है तो सबसे ज्यादा कहां हो जाएंगे? आंध्र प्रदेश, सॉरी मध्य प्रदेश में हो जाएंगे। कहां हो जाएंगे? मध्य प्रदेश में हो जाएंगे। यही वो पूछता वर्ग क्षेत्रफल के हिसाब से, वर्ग मीटर के हिसाब से, कुछ भी घनत्व के हिसाब से पूछता तो अरुणाचल प्रदेश यहां पर हो जाता राइट, ठीक है। तो यहां देखा सबसे ज्यादा वन कहां पे है? तैंतीस परसेंट हो जाएंगे मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा, ठीक है। मगर यही पूछता कि आ, प्रत्येक कह सकते हैं, है ना, प्रत्येक क्षेत्रफल के हिसाब से पूछता ना कि क्षेत्रफल के हिसाब से मतलब कम स, कम जगह में ज़्यादा वन, ठीक है, तो वो कहां हो जाएँगे? अरुणाचल प्रदेश में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमने पहले देख रखा है क्वेश्चन, ये देखा है पत्तेदार पोर्शन पेड़ का कौन सा हिस्सा होता है जिसमें पत्ते होते हैं। एक टहनी होगी और उस पर बहुत सारे क्या लगे होंगे? बहुत सारे पत्ते लगे होंगे। अब ये कह रहा है पत्तेदार जो पोर्शन होता है पेड़ का कौन सा हिस्सा होता है? पहला दे रखा है अपना कैनोपी, कैपेसिटी, कवर या फिर क्लाइन। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? जो पत्तेदार पोर्शन होगा उसमें पेड़ का कौन सा हिस्सा होता है? तो वो होता है अपना कैनोपी। कौन सा होता है? कैनोपी। तो कैसे याद करेंगे भाई? आप कैनोपी को कॉपी याद कर लेना, कैनोपी को कॉपी ओनली, ठीक है। तो कॉपी कैसी होती है भाई? कॉपी होती है इस प्रकार से, है ना। और आपको पत्ते जो होते हैं ना, पत्ते, तो पत्ते भी आपको लाइनिंग देखने को मिलेंगी, पत्ते पे भी लाइनिंग देखने को मिलती है और कॉपी पे भी हमें लाइनिंग देखने को मिलती है, याद रहेगा, है ना। तो बिल्कुल, तो पत्तेदार पोर्शन पेड़ का कौन सा हिस्सा होता है? वो होता है कैनोपी, याद रहेगा ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है झूमिंग किसका प्रकार है? जो झूमिंग है वो किसका प्रकार है आपको बताना है, व्यापार का, खनन का, कृषि का या फिर पशुपालन का। राइट आंसर क्या होगा? देखो बात करते हैं झूमिंग किसका प्रकार है, यह है कृषि का प्रकार हो जाता है, कहते हैं ना झूम खेती। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है इस समय ऊर्जा का सर्वाधिक स्रोत है। इस समय की बात करते हैं, ऊर्जा का सबसे अधिक स्रोत कौन सा है? प्राकृतिक गैस, नाभिकीय शक्ति, कोयला या फिर तेल। तो बात करते हैं इस समय ऊर्जा का सर्वाधिक स्रोत जो हो जाएगा वो हो जाएगा नाभिकीय शक्ति। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अपना। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है अपना मृत पदार्थों और उसमें उपस्थित जीवाणुओं का भक्षण करने वाले जंतुओं को कहा जाता है। जो मृत पदार्थ होते हैं तथा उसमें उपस्थित जीवाणुओं का भक्षण जो करते हैं उन जंतुओं को करने वाले जंतुओं को क्या कहा जाता है? पहला रखा है तुम्हारा डेट्रीवोरस, ओमनीवोरस, कार्निवोरस या फिर अपघटक। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? ये तो बिल्कुल इजी हो जाएगा। कौन करेंगे भाई? अपघटन कर्ता करेंगे, मतलब अपघटक। Right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है कौन सा जैव, कौन सा जैव पिरामिड सदैव सीधा बनता है, उल्टा कभी नहीं बनता। ध्यान रखना है, उल्टा नहीं बनता है, सदैव सीधा बनता है। तो कौन सा है? गणितीय पिरामिड, पारिस्थितिकी पिरामिड, ऊर्जा पिरामिड या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? बात करते हैं कौन सा जैव पिरामिड की बात कर रहा है जो सदैव सीधा बनता है, तो वह हो जाएगा पारिस्थितिकीय pyramid. Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सागर में मछलियां किस किस भोज्य पदार्थ पर जीवित रहती हैं? जो सागर है उसमें मछलियां किस भोज्य पदार्थ पर जीवित रहती हैं? पहले रखा है मांस, मूँगा, लबड़ या फिर प्लैंकटन। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? देख रखा है क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो वो हो जाएगा प्लैंकटन। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? प्लैंकटन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है सामाजिक वानिकी में निम्नलिखित में किसका रोपण किया जाता है? जो सामाजिक वानिकी होती है उसमें निम्नलिखित में से किसका रोपण किया जाता है? पहले तक है फलदार पौधों का, चारा उत्पादक पौधों का, ईंधन उत्पादकों का, या फिर बहुउद्देशीय पौधों का। राइट आंसर क्या होगा? सामाजिक वानिकी में निम्नलिखित में से किसका रोपण किया जाता है? समाज के द्वारा जो वानिकी होती है उसमें बहुउद्देशीय पौधों का किया जाता है। बहुत सारे उद्देश्य के लिए पौधे लगाए जाते हैं अलग अलग प्रकार के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है वातावरण के अंदर क्षैतिज ऊर्जा अंतरण को कहा जाता है। जो वातावरण के अंदर क्षैतिज ऊर्जा होती है उसके जो अंतरण होता है उसको क्या कहते हैं आपको बताना है, चालन, संवहन, अवशोषण या फिर अभिवहन। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो वातावरण के अंदर क्षैतिज ऊष्मा अंतरण को कहा जाता है, उसे कहा जाता है अभिवहन। Right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सुंदरबन के जंगल को कहा जाता है। जो सुंदरबन का जंगल है उसे क्या कहा जाता है आपको बताना है। गुल्म जंगल, मैनग्रोव, पर्णपाती जंगल या फिर टुड्रा। तो सुंदरबन जो डेल्टा है जो गंगा और कौन बनाती है, है ना, हाँ गंगा ही गिरती है ना जाके लास्ट में जाके कहां पर, ये बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है ना, कहां से ये गिरती है, बांग्लादेश से होते गुजरती हुई, ठीक है। पद्मा बनती है, पद्मा के बाद कहाँ गिरती है, गंगा और ब्रह्मपुत्र मिल जाती हैं दो नदियां, और वो कहाँ जाके गिरती हैं, बांग्लादेश में मिलती हैं, उसके बाद समुद्र में जाके गिरती हैं, ठीक है। और जहां पर ये गिरती हैं तो वहां पर जो बहा जो बहाया हुआ जो मलबा होता है उसके कारण एक कौन बनता है, जंगल बना है ना, डेल्टा जिसे कहते हैं सुंदरबन, ठीक है। तो सुंदरबन जो है उसमें जो जंगल में जंगल में जो पेड़ होते हैं वो किसके होते हैं ये आपको यहाँ पर बताना है, तो वो होते हैं मैनग्रोव, ठीक है। उन जंगलों को क्या कहा जाता है भाई, उन जंगलों को मैनग्रोव कहा जाता है। Right answer option number B हो जाएगा यहां पर। नेक्स्ट की बात करते हैं, गिद्धों की संख्या में कमी का प्रमुख कारण क्या है? जो गिद्धों की संख्या है उसमें कमी का प्रमुख कारण क्या है? पानी की कमी, भोजन की कमी या फिर शिकार की कमी, या हो जाता है डाइक्लोफेनल, डाइक्लोफेनक, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा क्या हो, गिद्धों की संख्या में कमी का जो प्रमुख कारण था वो हो जाएगा diclofenac. Right answer option number D हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट है, हमारे यहाँ शिकार की कोई कमी नहीं, शिकार कोई नहीं करता था, और पानी की कमी जो है, पानी की कमी है ही नहीं, भोजन की कमी भी नहीं है, मगर फिर भी यहाँ से गिद्ध चले गए थे। क्यों? क्योंकि डाइक्लोफेनक का यहाँ पर अभाव था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दे रखा है हरा सोना कहा जाता है पृथ्वी को, जल को, आकाश को या फिर वन को, ठीक है। तो हरा सोना किसे कहते हैं, तो ये कहते हैं भाई वन को, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, चिपको आंदोलन का संबंध है। चिपको आंदोलन कब चलाया गया था? ये 1974 में चलाया गया था। कब? 1974 में चलाया गया था चिपको आंदोलन। कहां चलाया गया था भाई? ये चलाया गया था अपने राजस्थान में। कहां पर? राजस्थान में चलाया गया था, ठीक है। और जो यहाँ का जिला जो था राजस्थान का वो था चमोली। कहां पर? चमोली जिले में चलाया गया था राजस्थान के। कब? 1974 में। और गांव जो हो जाता है वो हो जाता है खेजड़ली। कौन सा? खेजड़ली गांव था, ठीक है। वहां पर यह चलाया गया था वृक्षों की रक्षा के लिए। तो पहले क्या है, वन संरक्षण में या जीव संरक्षण में, जल प्रदूषण से या फिर वायु रक्षण में। राइट आंसर क्या होगा? चिपको आंदोलन का संबंध है किससे है भाई? वन संरक्षण से है, ठीक है। वहां की जो औरतें थी वो पेड़ों पर चिपक गई थी, ठीक है, इसलिए इसे चिपको आंदोलन कहा जाता है। और वनों का वनों का संरक्षण किया था, उन्हें वनों को बचाया था उन महिलाओं ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बी बीओडी का अर्थ क्या होता है? बीओडी की फुल फॉर्म आपको बताना है, biology of demand, biological oxygen demand या फिर बायोटिक कम्युनिटी, या दे रखा है अपना केमिकल ऑक्सीजन डिमांड। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? बिल्कुल, तो बात करते हैं, देखो ये जो हो जाएगा बिल्कुल राइट, बीओडी। बीओडी का अर्थ होता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। कौन सा होगा भाई? बायोलॉजिकल ऑफ डिमांड या biological oxygen demand, biological of demand नहीं, ऑक्सीजन नहीं होगा, ठीक है, ऑक्सीजन नहीं होगा इसका। इसका तो राइट रहने वाला है बायोलॉजिकल ऑफ डिमांड, नहीं नहीं नहीं, ऑफ डिमांड तो कैसे हो जाएगा, नहीं यार, रुकिएगा थोड़ा सा रुकिएगा। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ही होगा, ठीक है। बीओडी का अर्थ क्या होता है? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड ही होता है, ठीक है। Right answer option number B ही होगा इसका। बीओडी का अर्थ क्या होता है? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां रखा है यदि विश्व के सभी पौधे नष्ट होते हैं तो सभी प्राणी अभाव में मर जाएंगे। किसके? ऑक्सीजन के, भोजन के, कार्बन डाइऑक्साइड के या फिर फलों के। तो यदि विश्व के सभी पौधे नष्ट होते हैं तो जो प्राणी हैं किसके अभाव में मर जाएंगे? ऑक्सीजन के अभाव में मर जाएंगे, ठीक है। Right answer option number A हो जाएगा, क्योंकि प्राणियों की बात कर रहा है, पौधों से क्या मिलती है? ऑक्सीजन मिलती है। आगे बढ़ते हैं, बायोम है। बायोम क्या है? पृथ्वी और उसका वायुमंडल जहां जीव रहते हैं, जीवों का समुदाय जो लगातार क्रिया करे, स्थलीय वनस्पति, सागरीय वनस्पति। राइट आंसर क्या होगा? बायोम। ये क्वेश्चन रिपीटेड। तो बात करते हैं बायोम है क्या? बायोम है एक पृथ्वी और उसका वायुमंडल जहां जीव रहते हैं। Right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस प्रकार की मृदा में अधिकतम कार्बन पदार्थ हैं? अधिकतम कार्बनिक पदार्थ आपको देखने को मिलेंगे, वह मृदा कौन सी होती है ये आपको बताना है। काली मृदा, उष्णकटिबंधीय मृदा, पीट मृदा या फिर लाल मृदा। तो राइट आंसर हमारी क्या होगी? देखो बात करते हैं किस प्रकार की मृदा में अधिकतम कार्बनिक पदार्थ होते हैं, तो वो होते हैं पीट मृदा में, ठीक है। किसमें होते हैं भाई? पीट मृदा में होते हैं। Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, ऊर्जा का नवीनीकरणीय स्रोत है। नवीनीकरण किसे कहते हैं? नवीनीकरण कहते हैं जो कि हम कुछ समय में ही, क्या कुछ समय में ही दोबारा उत्पन्न कर लें। क्या कर लें भाई? दोबारा उत्पन्न कर ली जाए तो उसे कहते हैं नवीनीकृत ऊर्जा, ठीक है। नवीनीकरणीय ऊर्जा जिसे हम दोबारा उत्पन्न कर सकें और कम समय में, ठीक है, तो वह आपको हो जाएगा नवीनीकरणीय ऊर्जा का स्रोत। तो कौन सा है ये आपसे पूछ रखा है। कोयले की बात करते हैं, कोयला भी नहीं होगा, ठीक है, और खनिज तेल भी नहीं होने वाले हैं, ठीक है।
और ना ही अपना यूरेनियम हो जाएगा। तो कौन सा होगा? बिल्कुल राइट, वो हो जाएगा अपना पौधे। पौधे को बहुत ही कम समय में हम दोबारा तैयार कर सकते हैं। तो right answer option number C यहां पर रहने वाला है। ऊर्जा का नवीनीकरण स्रोत कौन हो जाएगा? पौधे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सीएनजी है। सीएनजी क्या है आपको यहां पर बताना है, ठीक है। कंप्रेस्ड नेचुरल गैस कौन सी है? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो सीएनजी है क्या? कार्बन नाइट्रोजन गैस है, संगठित प्राकृतिक गैस है, और कार्बन नाइट्रोजन गैस है या संगठित नाइट्रोजन गैस है। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? देखो सीएनजी, ये क्वेश्चन में दोबारा पढ़ रखा है, ये दोबारा हम रिपीट कर रहे हैं यहां पर। सीएनजी है क्या? ये एक संगठित नाइट्रोजन गैस है। कैसी है भाई? ये एक संगठित नाइट्रोजन गैस है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर यहां पर डी रहने वाला है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सिंचाई मुख्य रूप से निर्भर करती है। जो भारत में सिंचाई है वो मुख्य रूप से किस पर निर्भर करती है आपको बताना है। पहला दे रखा है भूगर्भीय जल पर, नदियों पर, नहरों पर, या फिर अपना हो जाता है यहां पर तालों पर। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो भारत में सिंचाई मुख्य रूप से निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? तो भाई भूगर्भीय जल पर करती है। किस पर? भूगर्भीय जल पर करती है, जैसे कि हेडपंप हमारे हो जाते हैं, ठीक है, ट्यूबवेल वगैरह हो जाते हैं उसके अनुसार। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। लाल सागर इसके कारण लाल होता है। जो लाल सागर है वो किसके कारण लाल होता है? रक्त के कारण, खनिज, लाल खनिज के कारण, लाल शैवाल के कारण, इनमें से कोई नहीं। तो लाल सागर जो है वो लाल क्यों होता है? क्योंकि इसमें ट्राइकोडेट्रियम, ट्राइकोडेस्मियम, डेस्मियम ही होगा, हाँ, ट्राइकोडेस्मियम, कौन सा? ट्राइकोडेस्मियम, ट्राइकोडेस्मियम इरिथियम, कौन सा? इरिथियम, ट्राइकोडेस्मियम इरिथियम नामक लाल शैवाल आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगर ये पूछ रखा है तो आपको इसका नाम भी पूछ सकता है, ठीक है, लाल शैवाल का। तो उसका नाम होता है ट्राइकोड्रेटियम, ट्राइको ट्राइकोडेस्मियम, ट्राइकोडेस्मियम इरिथियम, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर यहां पर सी रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है बायोडीजल के लिए इसका, इसका व्यावसायिक उपयोग है। बायोडीजल के लिए इसका नहीं किसका होगा यहां पर, ठीक है। बायोडीजल के लिए किसका वायो, बायो, सॉरी व्यवसायिक उपयोग होता है, किसका होता है ये आपको बताना है। जट्रोफा, नारियल, सरसों या फिर मूंगफली। तो बायोडीजल के लिए किसका व्यवसायिक उपयोग होता है, व्यवसाय में किसका यूज किया जाता है बायोडीजल के लिए उत्पादन करने के लिए? तो वो अपना हो जाएगा कौन सा? जट्रोफा पौधे का। Right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, कुल भूमि का वनों से घिरा भाग है। कुल जो भूमि है उसका वनों से घिरा भाग कितना है? तीस परसेंट, अस्सी परसेंट, पचास परसेंट या फिर सत्तर परसेंट। तो कितना है ये आपको बताना है। तो ये अपना हो जाएगा तीस परसेंट भाग घिरा हुआ है। मगर बात करते हैं डब्ल्यू एच ओ के अनुसार पृथ्वी पर तैंतीस परसेंट वन होने चाहिए, ठीक है। तो यहां दे रखा है तीस परसेंट ही है, ठीक है, तीन परसेंट अब भी कम है। आगे बढ़ते हैं, ओजोन छिद्र पाया जाता है। ओजोन छिद्र जो है वो पाया जाता है कहां पर? हिंद महासागर के ऊपर, प्रशांत महासागर के ऊपर, अंटार्कटिका के ऊपर या फिर बंगाल की खाड़ी के ऊपर। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो ओजोन छिद्र जो है वो पाया जाता है, कहां पाया जाता है? ये अंटार्कटिका के ऊपर पाया जाता है। कहां पर? अंटार्कटिका के ऊपर पाया जाता है। Right answer option number C हो जाएगा। याद भी कर सकते हो, ओजोन छिद्र होगा, छिद्र कैसा होगा भी? गोल होगा बिल्कुल, है ना। कैसा होगा? गोल। गोल मतलब कंचा है जो है ना, कंचा कैसा होगा भी? कंचे की तरह होगा, बिल्कुल गोल। कंचा को अंटा भी कहते हैं, ठीक है। तो अंटार्कटिका आपको याद रहेगा आराम से। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्न में से कौन नवीनीकरणीय ऊर्जा स्रोत है? तो नवीनीकरणीय ऊर्जा स्रोत कौन सा है ये आपको बताना है, जो कि हम कम समय में उसे तैयार कर सके, नवीनीकरणीय, ठीक है। ऊर्जा स्रोत कौन सा है? एलपीजी बिल्कुल नहीं कर सकते, ना ही हम पेट्रोल कर सकते हैं, ना ही कोयले को। किसको कर सकते हैं? बायोगैस को हम दोबारा बना सकते हैं कम समय में। तो right answer option number B हो जाएगा यहां पर, नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखा है पारिस्थितिकी तंत्र बना होता है। जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो किसका बना होता है? उपभोक्ताओं से, उत्पादकों से, अपघटकों से, हरे पौधे, जानवर, अपघटक और अजैविक वातावरण से। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? जो पारिस्थितिक तंत्र है वो बना होता है किससे? हरे पौधे, जानवर, अपघटक एवं अजैविक वातावरण से। तो right answer option number D रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र का एक अजैविक घटक है। जो पारिस्थितिक तंत्र है उसका अजैविक घटक कौन सा है ये आपको बताना है। जैविक किसे कहते हैं? जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन हो। अजैविक किसे कहते हैं? जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन ना हो। तो बात करते हैं पारिस्थितिक तंत्र का एक अजैविक घटक कौन सा है? बैक्टीरिया इसमें होता है, ये भी नहीं है। ह्यूम्स, फफूंद इसमें भी होता है, पौधे में भी होता है, मगर ह्यूम्स में नहीं होता है। तो ये कैसा हो जाएगा? एक अजैविक घटक हो जाएगा। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, मक्खन उत्पाद है। मक्खन किसका उत्पाद है? दूध का, मुर्गी का, मछली का, इनमें से कोई नहीं। ये तो इजी है। किसका उत्पाद है मक्खन? दूध का उत्पाद है। आगे बढ़ते हैं, क्षारीय मृदा का पीएच होती है। क्षारीय मृदा जो है उसका पीएच कितना होता है? देखो साधारण मृदा की बात करते हैं, उसका कितना होता है? 5.5 होता है पीएच मान, ठीक है। अब यहां देखा है क्षारीय मृदा का क्षार, देखो सात से जो ऊपर होते हैं वो क्या होते हैं? वो होते हैं अपने क्षार। सात से जो नीचे होते हैं वो क्या होते हैं? वो अपने होते हैं अम्ल। तो पूछ रखा है देखो क्षारीय मृदा का पीएच मान कितना होगा? छह तो नहीं होगा, ना ही पांच होगा, इन दो में से एक होगा, ठीक है। तो राइट आंसर जो होगा वो होगा नौ पॉइंट पांच, ठीक है। तो याद रखना क्षारीय मृदा का पीएच मान कितना होता है? नौ पॉइंट पांच होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां रखा है कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग सुधारने के लिए किया जाता है। कैल्शियम सल्फेट जो है उसके अनुसार किसको सुधारते हैं? सामान्य मृदा, अम्लीय मृदा, क्षारीय मृदा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? ध्यान से देखिएगा भाई, कैल्शियम सल्फेट जो है इसका प्रयोग सुधारने के लिए करते हैं, किसके लिए? क्षारीय मृदा के लिए। किसके लिए भाई? क्षारीय मृदा को सुधारने के लिए करते हैं। आगे बढ़ते हैं, चूने का प्रयोग सुधारने के लिए किया जाता है। दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चूने का प्रयोग सुधारने के लिए किया जाता है किसका? अम्लीय मृदा का, क्षारीय मृदा का, सामान्य मृदा का, इनमें से कोई नहीं। किसका भाई? चूने का प्रयोग सुधारने के लिए क्या जाता है? यह किया जाता है अपने अम्लीय मृदा हो गई इसमें तो, ठीक है। किसके लिए भाई? अम्लीय मृदा के लिए हो जाएगा। Right answer option number A हो जाएगा। दोनों इंपॉर्टेंट है। कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग सुधारने के लिए क्षारीय मृदा, चूने का प्रयोग सुधारने के लिए अम्लीय मृदा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कंपोस्ट बनाई जाती है, जो कंपोस्ट खाद होती है वो बनाई जाती है बैक्टीरिया द्वारा, फफूंद द्वारा, कूड़ा करकट द्वारा या फिर पौधों द्वारा। तो कंपोस्ट खाद जो होती है वो बनाई जाती है कूड़ा करकट के द्वारा। Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अधिकतम ऊर्जा बचती है बल्ब द्वारा, ट्यूबलाइट द्वारा, सीएफएल द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अधिकतम ऊर्जा की बचत होती है वो किससे? सी सीएफएल के द्वारा होती है। Right answer option number C रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, समुद्री जीवों के लिए भोजन का प्राथमिक स्रोत है। जो समुद्री जीव होते हैं उनके लिए भोजन का प्राथमिक स्रोत क्या है? बहुत बार क्वेश्चन देख रखा है। पहला देखा है कोरल लिफ्ट रिप्स, फिर देखा है फाइटोप्लेन प्लेंकटोन्स, फिर टारो या फिर शैवाल। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? समुद्री जीवों के लिए भोजन का प्राथमिक स्रोत क्या होगा? वो होगा right answer option number D, phytoplanktons, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे देख लेना। ये हमने दो से तीन बार क्वेश्चन देख लिया अब तक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखा है बर्मी कल्चर संबंधित है। जो बर्मी कल्चर है वो किससे संबंधित है? तिलचट्टा से, मधुमक्खी से, दीमक से या फिर केंचुए से। तो बर्मी कल्चर आपको पता ही है, बर्मी कल्चर किससे हो जाएगा? केंचुए से संबंधित हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उत्तरी गोलार्ध में स्थित पहाड़ों की कौन सी स्पोल गर्म होती है? कौन सी जो स्पोल है वो, वो सॉरी स्लोप जो है वो गर्म होती है, ये आपको बताना है। उत्तरी स्लोप, दक्षिणी स्लोप, पश्चिमी स्लोप या फिर पूर्वी स्लोप।
उत्तरी गोलार्ध की बात कर रहा है, उत्तरी गोलार्ध में स्थित पहाड़ों की कौन सी स्लोप गर्म होती है? तो आपको पता है कौन सी होगी भाई, पूर्वी जो स्लोप होगी वो क्या हो जाएगी, गर्म। तो याद रखना सूर्य कहां से निकलता है, पूरब से निकलता है। तो याद रखना कि पूर्वी स्लोप जो होगी वो गर्म रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है मृदा प्रोफाइल को सबसे उपजाऊ परत है। मृदा जो प्रोफाइल होती है उसकी सबसे उपजाऊ परत कौन सी है, ये हमने देख रखा है question. O horizon, A horizon, B horizon या फिर सी होरिजन। तो बात करते हैं मृदा प्रोफाइल की सबसे जो उपजाऊ परत होती है वो होती है O horizon. Right answer option number A हो जाएगा। ये क्वेश्चन पहले भी रिपीट हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, बायोगैस का मुख्य अवयव है। जो बायोगैस है उसमें मुख्य अवयव कौन सा होता है, hydrogen, carbon, hydrogen sulphide, nitrogen या फिर मीथेन। तो बायोगैस का जो मुख्य अवयव होता है वो कौन सा होता है भाई, वो होता है अपना methane. Right answer option number D हो जाएगा। ठीक है, कैसे याद करेंगे, यहां पर आपको या देखने को मिलेगा और यहां पर सेम आपको क्या देखने को मिलेगा, सा, सेम सेम, यहां पर भी सेम जगह पे है, यहां पर भी सेम जगह पे, तो आपको याद रहेगा। ठीक है, तो बायोगैस का मुख्य अवयव कौन होता है, मीथेन होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, केचुए से बनी कंपोस्ट को कहते हैं। जो केचुए से बनी कंपोस्ट होती है उसे क्या कहते हैं, जैव उर्वरक, कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट या फिर ह्यूमस। जो केचुआ होता है वो क्या होता है, वर्मिंग होता है ना, वर्मिंग करता है। तो केचुए से बनी कंपोस्ट कौन सी होगी, वर्मिंग कंपोस्ट हो जाएगी। Right answer option number C हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहां पर हमारे 50 क्वेश्चन जो होते हैं वो कंप्लीट होते हैं। ठीक है, पार्ट नंबर कौन सा था, पार्ट नंबर हो जाता है अपना ये 8। इससे पहले 7 मैंने डाल रखे हैं, नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आके देख सकती है, या हमारे आप W W W paper hacker dot in website पर जाके भी आप यहां पर देख सकते हो। ठीक है, और नोट्स इसे डाउनलोड करना है वो कहां से करेगा, वो भी हमारे साइट पर, ये साइट का लिंक जो रखा है ना उसी पर आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं नोट्स के लिए। तो फ्रेंड्स लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर देना है जो कि नोटिफिकेशन आपके घर पहुंचे। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।